हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मैं YouTube channel Himanshu Shrotriya the reasoning Guru में। पीईटी का 15 अक्टूबर 2022 का SECOND SHIFT का Reasoning का पेपर मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ। पाँच क्वेश्चन दिए गए थे। पहला क्वेश्चन था विषम छांटिए और चार ऑप्शन दिए गए थे 701, 101, 301, 401। इनमें से कौन सा अलग है ये आपको बताना था। तो इसका डायरेक्टली आंसर बता देता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा बच्चों 301। क्यों हो जाएगा मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि बाकी सारे प्राइम नंबर है, बाकी आप अगर काटोगे तो सेवन से नहीं कटेंगे, लेकिन 301 7 से कट रहा है। देखो आप सात चौक अट्ठाईस, दो बचा सात इक्कीस कट गया। बाकी कोई भी नंबर सात से नहीं कट रहा। सात से क्या मतलब किसी से भी नहीं कट रहा, बाकी तीनों प्राइम नंबर है, आप काट के देख लो किसी और संख्या से नहीं कट रहे हैं, 301 कट रहा है। नेक्स्ट 1 जनवरी 2006, ये क्वेश्चन मैंने आपको कल भी कराया था, ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन 2006, 2007, 2008, 2009, 2010। मैंने आपको बताया था रिपीट हुआ है। रिपीट क्यों हुआ है? 6 से 7 में जाएंगे एक दिन प्लस करेंगे, 7 से 8 में जाएंगे एक दिन प्लस करेंगे, 8 से 9 में जाएंगे दो दिन प्लस करेंगे क्योंकि लीप ईयर है, 9 से 10 में जाएंगे एक करेंगे। ये मैंने कल भी कराया था, ये फर्स्ट शिफ्ट में ही पेपर आया था आपका, SECOND SHIFT में भी आया है। तो एक ही क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है। क्या हुआ था मैंने आपको बता रखा है, जब भी हम किसी सिंपल ईयर से अगले ईयर में जाते हैं एक दिन प्लस करते हैं, और जब लीप ईयर से अगले ईयर में जाते हैं तो हम दो दिन प्लस करते हैं। तो यहाँ आपने देखा तो एक पता क्या चलेगा कौन सा ईयर सिंपल है कौन सा लीप ईयर। आखिरी की दो संख्याएं अगर 4 से कटती हैं तो लीप ईयर होता है, तो ये लीप ईयर है, बाकी सारे सिंपल ईयर हैं। तो 2 3 4 5 टोटल कितने दिन प्लस हुए? 5 दिन। 5 दिन जोड़ देंगे, संडे में 5 दिन जोड़ देंगे, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, आपका आंसर हो जाएगा फ्राइडे। डन। ये सारे क्वेश्चन, ये कल क्वेश्चन कराया था मैंने आपको, अगर आपने फर्स्ट शिफ्ट का सॉल्यूशन देखा होगा तो सेकंड में आप अच्छा करके आते। नेक्स्ट है एक्टिव। <coughs> एक्टिव को ये लिखा गया, इफेक्ट को पूछा गया। इतना आसान क्वेश्चन है कि आप सोचोगे क्या हुआ है। देखिए ई को पहले ले गए, ए को बाद में ले गए, और बाकी सब में एक एक प्लस कर दिया। सी का डी, टी का यू, आई का जे, वी का डब्ल्यू। देखो सेम आ गया। तो आप भी ये करोगे, टी पहले आ जाएगा, ई बाद में चला जाएगा, और बाकी सबको बढ़ा दो, तो F G F G E F C D, तो आपका आंसर हो जाएगा T G G F D E. Option बच्चों आप चेक कर लेना जो भी दे रखा हो। क्लियर। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 आपको ये दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे बोला गया, एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए ए ने अपने दोस्त बी से कहा वह मेरी मां के पिता की इकलौती बेटी है। तो देखो इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्यों ऐसी देखो ए बी से कह रहा है वह मेरी माँ के पिता की इकलौती बेटी, माँ के पिता नाना, नाना की एक ही बेटी है तो कौन हो गई मम्मी, तो आंसर क्या हो गया मम्मी, और वो मम्मी है तो लड़का कौन हो जाएगा बेटा। ये तो हो गया डायरेक्टली। मैं तो सॉल्व करके भी दिखा देता हूँ आपको। आपसे बोला यह गया है ए ने बी से कहा वह मेरी, तो ए कह रहा है, क्या कह रहा है ये जो ए कह रहा है वो जो महिला है मेरी माँ, तो मम्मी ऊपर आती है, के पिता, तो माँ के पिता की इकलौती बेटी यानी दोबारा से कौन हो गई मम्मी, तो ये मम्मी है तो इनका कौन हो जाएगा बेटा या बेटी, एक एजेंडा क्लियर नहीं लेकिन बेटी ऑप्शन में है नहीं, तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा। डन हो गई बात। आखिरी क्वेश्चन बच्चों, पांचवा क्वेश्चन आपको ये दिख रहा है।
पांचवा क्वेश्चन आपको ये दिख रहा है, इसमें कथन और कारण वाला चैप्टर था, अगर कारण और प्रभाव वाला। मैंने अगर आपने मेरे पीटी की एक वीडियो बनाई थी, अगर आपने वो वीडियो देखी होती तो आपको टेंशन नहीं होती, क्योंकि सारे क्वेश्चन कराए हुए आए हैं, हर बच्चे के अंदर मैसेज आया कि सर सब कुछ आपका कराया हुआ है। तो पांचों क्वेश्चन कराए हुए थे, सेम टू सेम क्वेश्चन कराए हैं, ये भी नहीं है कि कुछ प्रैक्टिकल अलग आया। तो इसमें का क्वेश्चन भी मैंने कारण प्रभाव आपको कराया था पीटी की जो वीडियो डाली थी उसमें। कथन था आपका, लैपटॉप निर्माण कंपनियों ने हाल ही में लैपटॉप की कीमतों में वृद्धि की है, और दूसरा था सरकार ने हाल ही में लैपटॉप पर शुल्क बढ़ाया। तो कौन सा कारण है, कौन सा प्रभाव है, ये बताना है। तो इससे साफ साफ पता चल रहा है कि दूसरा वाला कारण है और पहला वाला प्रभाव है। तो इसका आंसर हो जाएगा कथन दो कारण है और एक उसका प्रभाव है। क्यों? सरकार ने क्या किया, लैपटॉपों पर अपना शुल्क बढ़ा दिया, मतलब जो टैक्स लेते हैं वो बढ़ा दिया। तो लैपटॉप निर्माता कंपनी क्या करेंगी, लैपटॉप को महंगी कर देंगी, उनको टैक्स ज्यादा चुकाना है तो। तो इसलिए कारण दूसरा हो जाएगा, प्रभाव उसका पहला हो जाएगा। सरकार ने हाल ही में लैपटॉप पर शुल्क क्या कर दिया, बढ़ा दिया, और जब शुल्क बढ़ा दिया तो लैपटॉप निर्माता कंपनियां क्या करेंगी, वो भी अपनी हाल ही में लैपटॉप की कीमतों में क्या कर देंगी, वृद्धि कर देंगी। तो इसका आंसर हो जाएगा कथन दो कारण है और एक उसका प्रभाव है। तो ये पांचों क्वेश्चन धीरे धीरे आप देख लो, आंसर की आपको मिल गई है आंसर ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्योंकि मैंने क्वेश्चन अलग अलग पेपर में अलग अलग था तो मैंने हाथ से लिख के आपके लिए तैयार किया है, आप चेक कर लो। तो ये पांच क्वेश्चन थे, आप अगर नोटिस करेंगे, मेरी वीडियो देखेंगे तो सारे क्वेश्चन सारे पैटर्न मैंने कराए हुए थे। अगर आपने सिर्फ वीडियो भी देखी होती तो आपके पांच के पांच क्वेश्चन सही जाते। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जल्दी ही प्रोवाइड कराता हूँ आपको। सोलह अक्टूबर का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर भी मेरे पास आ गया है, जस्ट अभी थोड़ी देर में आपको प्रोवाइड कराता हूँ। आज के लिए इतने रखते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।